नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मरोज कुमार और आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Excel में Auto Filter Option ठीक है Auto Filter Option का क्या काम होता है अगर आप में Data में कुछ भी Update होता है तो Data जो है Automatic Filter हो जाएगा ठीक है जैसे कि मैं Example के तोर पर यहां बता रहा हूँ अगर आप Normal Filter करते हो तो क्या करते हो यहां पर Data में जाते हो और यहां पर Filter Option लगाते हो ठीक है और यहां पर आप Ascending में या Descending में आप लगाते हो ठीक है तो यहां पर मैं यहां पर लगा देता हूँ Large to Small तो अभी Large नमर सबसे उपर आया उसके नीचे आया सब कुछ आया ठीक है अगर यहीं पर देखिए मैं यहां पर इस Cell के अंदर Auto Filter लगाया हूँ तो इसका Benefit देखिए अगर मैं यहां पर 2300 है इस Data को Change करके 45000 कर देता हूँ तो देखिए यह डेटा Automatic Sorted हो जादगा Automatic Filter होके उपर आ चुका है ठीक है यही चीज एक्सल में देखने वाले हैं कि कैसे होगा ठीक है तो उसके लिए हम लोग चलते हैं वीडियो की और देखते हैं कैसे होता है मैं एक Blank Seat पर जाओंगा और इस Seat में जो है आपको मैं एक्सल में Auto Filter Option लगा के ब प्रवलम की Help से यहां पर लगाएंगे Auto Filter Helper में क्या करेंगे सबसे पहला जो काम क्या करेंगे इस सेल के अंदर का Rank निकालेंगे यहां पर लिखूंगा Equal to rank Rank formula जो की आपको पता है और यहां पर Rank formula में सबसे पहले पूचा जाता है Number तो Number मैं यह ले लेता हूँ, कोमा डालता हूँ, उसके पूचा जाता है Reference, किसके Reference में इसको करना चाहते है तो इसके Reference में करना चाहता हूँ एफ-4, प्रेस करके, आप क्या करो, इस cell को लॉक कर दो, उसके बाद, कोमा दीजिए, उसके बाद, इसको ऐसेंडिंस में चाहिए, डिसेंडिंस में चाहिए, आपको जो भी चाहिए, आप यहां से, select कर लिजे और enter कर लिजे ठीक है तो यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है कि यहाँ पे 236 इस cell के अंदर इसका rank जो है 9th position है यहाँ पे यह position दे चुका है ठीक है अगर आप इस formula को नीचे की और drag करते हैं तो सभी का position आपको यहाँ पे मिल जाएगा ठीक है तो यहाँ पे आपको मिल रहा है सभी का position अब क्या करता हूं देखिए यहाँ पे मैं यूज करूंगा shortlisted के लिए भी look up का formula भी look up ठीक है यहाँ पे भी look up डालाऊंगा और भी look up में यहाँ पूछा जाता look up value, look up value मैं यह ले लेता हूं ओके look up table array यह पूरा table को मैं select करता हूं और इसको कर देता हूं F4 ताकि lock हो जाए यहाँ पे name है, name के लिए कौन सा चाहिए यह first, second, यह third column है यहाँ थर्ड लेता हूं comma range exact exact match करता हूं और interface करता हूं यह जो है formula ready हो चुका है same way अगर cells के लिए भी करना चाहिए तो इसी formula को just मैं copy करूंगा और copy करके यहाँ पे paste कर देता हूं और paste करना में यहाँ 3 के बदले 4 कर देता हूं 4 क्यों क्यों हो यहाँ पे क्योंकि आपका देखिए यह first, second, third यहाँ पे fourth cells का value कहाँ पे है, fourth नमर में है इसे लिए यहाँ पे कर दिया fourth और इसको कर दिया enter अब आप जब इसको नीचे के और drag करोगे, ठीक है, यहाँ पे जो है सभी formula अपलाए हो चुका है, अब देखिए यह आपको जो है automatic filter होके सभी data यहाँ पे आ रहा है, अगर आप इसमें कुछ change करेंगे ना, यहाँ पे जैसे यहाँ पे 25 में कर देता हूं ना, देखिए 250 कर रहा हो ना, देखिए, 250 automatic adjust होगे अपने position पे, ठीक है, तो यहाँ पे तो यह तो हो रही है, एक चीज और इसमें आपको problem आ सकते है, क्या problem होगी देखिए, अगर यहाँ पे 250, 250, two times लिख दिया तो क्या हो रहा है, यहाँ पे error आ जा रहा है, अगर आप देखिए, number दो data आगे, क्योंकि दोनों का position सेम है, दोनों का value सेम है, sales का value तो एक value ले लिए, दूसरे को छोड़ दिया, first वाले ले लिए, second वाले को छोड़ दिया, और यहाँ 8 नमर यहाँ पे है ही नहीं, इसलिए यहाँ पे error आ चुका है, इस error को हटाने के लिए क्या करेंगे, दे होगे, तो यहाँ पे range पूछा जा रहा है, तो range आप इसको select कर लो, और यहाँ पे poma दे के, फिर से वही range select दिया, और first वाला जो है, इसको क्या करो, f4 प्रेस करके, इसको lock कर दिया, ठीक है, और second वाले को इसलिए और criteria में भी आप इसी को ले लिए, ठीक है, और इसके बा नमर लाने के लिए, यहाँ से starting हो, second से हो रहा है, आप क्या करो, यहाँ पे, जब आप जा रहे हो, first cell में, first cell का edit कीजिए formula, और इसमें जाके minus one कर दिया, ठीक है, और enterprise कीजिए, अब इस formula का आप जब drag करो गए, तो यहाँ पे कुछी भी type का error नहीं है, देखे, दो similar value था, उसका भी आपको यहाँ पे rank दे चुका है, अगर यहाँ पे कुछ भी change करते हो, सभी जो है, automatic change होगा, ठीक है, तो क्या था, क्या किया, सब कुछ आपको पता चला, फिर भी अगर कुछ dot हो, ता आप मुझे comment section में लिखे, ठीक है, तो इस वीडियो में से इतना ही, और मिलत